इलू का मतलब है I love you. Ilu you played super. दोनों टीम के ट्वेल्थ मैन अभी तक नहीं आए, जरा ट्वेल्थ मैन आ जाए प्लीज। हाँ, एक आ गए हमारे जय यदुनंदन आ चुके हैं।
R R foundation
R R foundation शक्ति भाई ट्वेल्थ मैन मोकली देसो please, thank you. Kiran Pawar, Sunny Kasbe, ये वो सनी है जिसने मचा दी सनसनी। इसके पहले सनी गावस्कर, सनी देओल, ये सनसनी मचा चुके हैं और अब सनी कस्बे। धीमी गेंद थी, किरण पवार पहले ही बॉल से सेट हुए, बहुत ही बढ़िया स्लॉग स्वीप, बल्ले को स्वाइप करते हुए खेल दिया वाइडिश मिड विकेट बाउंड्री के बाहर, चार रन।
एक कॉन्फिडेंस भरा स्ट्रोक देखे, बल्लों के बीचों बीच स्ट्रोक को एक बहुत बड़ा गैप था वहाँ डीप मिड विकेट की ओर, और उनका रहना बहुत ही जरूरी है। ऐसा सोचते हैं कि अगर ये पूरा छह ओवर खेल तो ये साठ बहत्तर तक पहुंच सकती है। इनका इन इरादे के साथ मैदान के ऊपर उतरे किरण पवार।
बहुत ही बढ़िया फोकस उनका रहा है पिछले कुछ सालों में। उमेड़मान का वसई का टूर्नामेंट जिसमें बेस्ट बैटर रहे थे, बेहतर बॉल, सनी ने क्या वापसी की है, ये वापसी बहुत जरूरी है। अजीज भाई, ये मैच में भी क्या आप साठ पैंसठ की उम्मीद करते हैं या इससे ज्यादा हो सकते हैं? सिक्सटी सिक्सटी फाइव के आसपास आपका भी अनुमान है। बहुत बढ़िया रिलीज, फ्लाइट दी थी गेंद को, धीमा ऑफ ब्रेक, बैकफुट पर गए, पंच लगा दिया और ये मखमली और मुलायमी स्क्वायर कट, चार रन।
देखिए गेंद की लाइन को देखा, बल्लों के बीच स्ट्रोक को खेला गया डीप शॉर्ट पॉइंट के फील्डर के ऊपर से डीप पॉइंट बाउंड्री लाइन की ओर चार रन के लिए। चार रन के साथ स्कोर इस बीच आगे बढ़ता हुआ जय अनुनंदन एल के स्टार राजकोट इलेवन का आठ रन, तीन गेंदों के ऊपर आठ रनों की महत्वपूर्ण साझेदारी और रन बनाए जा रहे हैं इनफॉर्म बल्लेबाज किरण पवार की ओर से।
बहुत ही बढ़िया फुटवर्क, इस तरह का फुटवर्क होना बहुत जरूरी है। स्कोर आठ बगैर किसी नुकसान के। एक और तगड़ा शॉट, मिस टाइम है और किरण पवार को लौटना होगा। पावर प्ले में स्कोर बढ़ाने का प्रयास और sachin परमार ने कैच लिया और शिखर धवन के जैसा थाई फाइव उन्होंने दिया। Kiran Pawar is out, big wicket.
अच्छा विकेट देखे वहां sachin परमार ने कैच लिया और sachin परमार are are का जो टूर्नामेंट्स रहा वहां ग्यारह विकेट लेने वाले अकलौते गेंदबाज is the best bowlers in R R R foundation in Ribda. और यही कई ऐसे चुनंदे गेंदबाज और को भी शामिल किया जा रहा है are are foundation eleven के कप्तान की ओर से।
बिल्कुल थाई फाइव स्टेप। sachin परमार ने क्या bowling की थी आर ए आर फाउंडेशन द्वारा आयोजित cricket tournament R A R cup में पावन इलेवन के लिए। एक समय था अजीज भाई उनचास फॉर नाइन और sachin परमार batting करके छियासी तक मैच को ले गए और वो जीत गए। तो ये sachin परमार का टैलेंट है। नए बैटर है पीकू पॉल, पीकू पॉल को खेलना होगा। देखिए ये सब बड़े नामी गिरामी खिलाड़ी हैं और पश्चिम बंगाल का cricket जो होता है इसके ये धड़कन है। पीकू पॉल, जॉन्टी सरकार, हलचल यादव, जगत सरकार, सरोज प्रमाणिक, दिवाकर गायन, कई ऐसे प्लेयर्स हैं, मतलब सारे नाम नहीं ले पाऊंगा, लेकिन सागर अली, ये नाम घर घर में है। और पीकू पॉल को यहाँ एक अच्छी पारी खेलनी होगी। ये ड्रोन व्यू, क्या जेमसन का ग्राउंड है। जेमसन के इस ग्राउंड को देखना ये स्वर्ग में बैठे इंद्र के लिए भी दुर्लभ दृश्य होगा, ऐसा खूबसूरत ग्राउंड। और good job Jameson team, we are proud of you. Sunny Kasbe, Sunny के लिए पहला बिग बैश है, लेकिन सनी ने सनसनीखेज शुरुआत की है। सबसे बड़ी बात है गेंदों को फ्लाइट दे रहे हैं। tennisballcricket में फ्लाइटेड गेंदों का दौर खत्म हुआ था, उसको मानो पुनर्जीवित किया। इस बार बेहतरीन गेंद। ये cricket tournament को आयोजित करने का मकसद ये है कि नए खिलाड़ी उभर कर आए। पूरे इंडिया का tenniscricket केवल दस या बारह खिलाड़ियों का मोहताज नहीं है। यह दिखाने वाला दिशा दर्शक tournament. टर्न और बाउंस, सनी कस्बे। सोचिए टैलेंट कितना कूट कूट कर भरा हुआ है, लेकिन मौका नहीं मिलता। सौराष्ट्र के खिलाड़ी, दक्षिण गुजरात के खिलाड़ी। इस बार close to the body pull कर दिया और अपना विकेट तोहफे में दे दिया। तारीफ करनी होगी, create an opportunity and conquer the opposition. बिल्कुल उस तरह की गेंद, लालच दिया और आउट किया।
आधा पुल स्ट्रोक को खेला गया। देखिए बल्लेबाज की ओर से बल्ले गेंद बल्ले पर ठीक से नहीं और असलम मुटवा ने कैच लिया, सिकंदर ने शायद कैच लिया,
कैच कौन लिया? सिकंदर।
सिकंदर भट्टी ने कैच लिया deep mid wicket boundary line के ऊपर। अंतराल में विकेट लेना चाह रही है। देखिए आर आर फाउंडेशन ये समझती है कि ये मैच का महत्व उनके लिए क्या है और उनके सामने कौन सी टीम खेलेगी प्लेऑफ में।
सनी एक ओवर आठ रन दो विकेट, क्या टर्न करते हैं सनी, ऐसा लगा है मानो उनकी कलाइयों में एस के एफ कंपनी का बॉल बैरिंग फिक्स किया गया हो। नाजिम गुल्ली को देखो और सनी को देखो। अब आ चुके हैं शाकिर काकू, बहुत खतरनाक batter, wicket keeper, captain, leader, कई मुख्तलिफ किस्म के रोल cricket में जिन्होंने निभाए।
कुछ खिलाड़ी वाहिद होते हैं जो दिमाग में याद रह जाते हैं और उनमें का एक है शाकिर काकू, जिसके नेतृत्व में पिछले साल एल के स्टार राजशक्ति रिबड़ा ने इस टूर्नामेंट को जीता था। और ये इस साल ऐसा है कि ये हमारा मीटर दोस्तों आज छः लाख नब्बे करके ही जाना है, छः पिचानवे हो गए तो क्या बात है। प्लीज़ अपने मोबाइल को ऑन कीजिए, सेवेंटी सेवेंटी यूट्यूब चैनल पे जाइए और उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना न भूलें। अखिल भारतीय tenniscricket ये रियलिटी शो नहीं है, यहाँ पर रीटेक नहीं होता, काम करना पड़ता है। ऐसा काम करो जैसे रियलिटी शो में जज बोलता है आप मुंबई आ रहे हैं, आपको भी कॉल आए आप मुंबई आ रहे हैं, आप दुबई आ रहे हैं, आप कर्नाटका आ रहे हैं, आप केरला आ रहे हैं। नया ओवर करने के लिए आ रहे वीरूबा वाघेला, वीरू। ये हमारे दर्शक कुछ बैठे हैं, कुछ खड़े हैं, कुछ लेट कर देख रहे हैं। बहुत कुछ डिपेंड करेगा यहां पर अब वीरू वाघेला की गेंदबाजी पर। कावेरी नदी छोर से जड़ में आती हुई गेंद, कोई मौका नहीं था। बहुत बढ़िया bowling अटैक है, आप देखिए सन्नी है, इलू है, sachin है और वीरू है। बॉल हवा में तैर कर आती हुई, जिस तरह मुंबई के चर्नी रोड में तारापोर वाला एक्वेरियम में मछली तैरती हुई फिश पॉन्ड के अंदर जाती है, वैसे वो गेंद तैरती हुई गई थी। आठ रन दो विकेट के नुकसान पर। स्ट्राइक पर सागर अली, एक्सप्रेस बॉल। अजीज भाई, कल ऐसे ही पेस पर हमने निकुंज पटेल को देखा था। What a bowling by Nikunj. और ये देखिए वीरू वाघेला, भारत के सीनियर टेस्ट क्रिकेटर प्रवीण कुमार की तरह उनका bowling एक्शन है। बॉल को ग्रिप अच्छा करते हैं। bowling करते समय बॉल के ऊपर आपका ग्रिप, चाहे लेदर बॉल हो, tennisball हो, रबर बॉल हो, प्लास्टिक बॉल हो, गोल्फ बॉल हो, when you bowl you got to have a firm grip between the fingers. इस बार ड्राइव अच्छा है, लेकिन वही बात है अजीज भाई के पावर प्ले में पावरफुल बल्लेबाजी ये अपेक्षित है। नौ पे दो, जरूरत से ज्यादा आप रक्षात्मक cricket नहीं खेल सकते। More risk more returns.
यही तो वजह है शेयर बाजार का सेंसेक्स आज पिचहत्तर हजार के आसपास खेल रहा है, वरना हर कोई बैंक की फिक्स डिपॉजिट, पी पी एफ और म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करता। More risk more returns, risk है तो इश्क है। नौ पे दो काकू अगर ये फॉर्म में आ जाते हैं तो फिर बल्ले बल्ले रहेगा जय यदुनंदन एलके स्टार राजकोट के लिए। देखने वाली बात है, दोनों बहुत अच्छे दोस्त है, लखन भाई और शक्ति भाई। जी हाँ, इस बार शॉट अच्छा है और क्या कैच लिया गया है बिल्कुल बॉर्डर पर। अब इससे ज्यादा काकू क्या करे। Unbelievable, what a spectacular catch. Veeru Vaghela, lower full toss, slog sweep, ना ऊंचाई मिली ना दूरी तय कर पाए। And what a jump the pump catch, लंगड़ी कैच। भरत राम जिसने किया काम। अरशु खान, क्या कैच लिया भरत राम ने। नाम से क्या लेना, मेरा काम तो देखो यारो। और भरत राम का काम पूरी दुनिया ने देखा। क्या bowling एक्शन है प्रवीण कुमार की तरह, लोअर फुल टॉस। काकू का शॉट गलत नहीं था, काकू तू गलत नहीं है, हो सकता है तेरा वक्त गलत है। बाबा भगत टीम के कट्टर समर्थक, लखन भाई के राइट हैंड हमारे साथ कॉम बॉक्स में। नए बैटर अरशु खान, नौ पे तीन। अजीज भाई क्या कहेंगे?
यहाँ छोटी छोटी पारियां निर्माण करना है, तब जाकर ये स्कोर साठ पैंसठ के भी बना पाएगी टीम।
उन्नत होकर खेल दिया, टप्पा खाती हुई बॉल जाएगी बाउंड्री लाइन के बाहर। बहुत अच्छा ऑन the rise खेल दिया और इस तरह के स्ट्रोक की जरूरत है। Attack is the best form of defence.
पिछली मैच में आपने देखा ये बल्लेबाज ने कोई कम गेंदें खेले थे और कम गेंदों के ऊपर ज़्यादा रन बनाए थे। मतलब यही भी सोचा जा रहा है जय यदुनंदन एलके स्टार राजकोट की ओर से कि आपके बल्लेबाजों ने कितने स्ट्राइक रेट के साथ बल्लेबाजी की टॉप फाइव में या टॉप सेवन में, उसको शामिल किया गया है। अच्छी सोच है कप्तान की ओर से।
बिल्कुल ऑरेंज आर्मी, सागर अली तीन बॉल एक, अरशु एक बॉल चार, तेरह पे तीन। वीरू वाघेला इस बार उठा दिया और एक और कैच।
मेरे ख्याल से गणेश ने कैच लिया है। वीरू वाघेला की एक गेंद, गलत शॉट खेला गया, पहले अटेम्प्ट में नहीं सही, दूसरे अटेम्प्ट में। फिर एक बार किरण पवार के आउट होने के बाद पारी चरमरा गई। साग के लकड़े की तरह मजबूत लगने वाले batting ऑर्डर में मानो दीमक लग गई। पेस कंट्रोल करना होगा, कौन करेगा पेस कंट्रोल?
देखिए मिडल ऑर्डर के बाद अब जाएगी मतलब जो और पाँच छः सात आठ क्रम के जो बल्लेबाज है उसके ऊपर अब जिम्मेवारी है। मतलब ये जो स्ट्रोक खेलना चाहिए वहाँ स्ट्रोक नहीं खेल पाई, ये स्ट्रेट लॉन्ग ऑन के ऊपर से स्ट्रोक को खेलना चाहिए था बल्लेबाज की ओर से, लेकिन गेंद गई वहाँ पे शॉर्ट लॉन्ग ऑन के फील्डर्स गणेश की ओर। टाइमिंग की कमी जरूर रही है अस्सू की ओर से। चौथा विकेट तेरह के निजी योग के ऊपर अच्छी कप्तानी की जा रही है are are Ribra foundation की ओर से जॉन्टी सरकार।
देखिए छह लाख नवासी हजार हो गए हैं और पहली पारी खत्म होने से पहले छह नब्बे हम टच कर जाएंगे। और अगर आज जितना हम करें, कल हमें सात लाख करना है दोस्तों, आपके सहयोग के बगैर नहीं होगा। पप्पू, मुन्ना, चिंकी, पिंकी, मम्मी, पापा, दादी, दादा, नानी, नाना, ताई, ताया, फूफी, फूफा, खालू, खाला, सभी से गुजारिश है सेवेंटी सेवेंटी के यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। बाजू के बेल आइकन को दबाना न भूले। तेरह पे चार, दो ओवर तेरह रन, चार विकेट। पहले मैच की गलतियों से अभी भी टीम सीख नहीं रही है। वीरू वाघेला एक ओवर पांच रन दो विकेट, जॉन्टी शून्य, सागर अली तीन बॉल एक। गेंदबाज है इलू, इलू फ्रॉम बंगलुरु, नम्मा बंगलुरु, जिसका मतलब है मेरा बेंगलुरु। बहुत ही बढ़िया सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया जिसे कहा जाता है, I T industry का हब है। Infosys, T C S, Tech Mahindra, Wipro, Logica, Accenture, I B M जैसी कंपनियां। जैसे ही गेंद आई वायुमंडल में भेज दिया उसे सागर अली ने। सागर अली जिसके बल्ले को छूकर गेंद चली। आज ही दोपहर को जब आ रहे थे तो बाजू से एक ट्रक गुजरा जिसके पीछे लिखा था मेरी भर के चली तो तेरी क्यों जली। और सागर अली सिक्स लगा दिया।
बेहतर बॉल थी, टैप करते हुए खेला, बहुत सही cricket है। अजीज भाई ये क्या कर रहे हैं सागर अली, एक बड़ा शॉट खेल के एक रन लेके स्ट्राइक घुमा रहे हैं, जो बहुत जरूरी है। ये दोनों पश्चिम बंगाल के बल्लेबाजों के लिए जरूरी है कि एक अच्छे स्कोर पर टीम को लेकर पारी को समाप्त करें। बीस पे चार।
देखिए पिछला जो स्ट्रोक है मेरिट में खेला गया बल्लेबाज की ओर से, शॉट गली की दिशा में। ये जानते हैं कि साझेदारी को और आगे बढ़ाना है, साठ पैंसठ सत्तर के बीच जाए जो सोचा गया आंकड़ा है जय यदुनंदन एल के स्टार राजकोट की ओर से। और ईलू के बारे में बता दूं, ईलू के पहले रफीक कर्नाटका आए थे, गुजरात में दो हज़ार छह का दौरा किया, उसके बाद में काफ़ी अंतराल के बाद देख रहा हूं कर्नाटक के किसी एक गेंदबाज को जेमसन cricket ग्राउंड के ऊपर।
दर्शन धोत्रे, रफीक तालाकोटी ऐसे खिलाड़ी, अर्जुन घाटगे, ये खिलाड़ी आते रहे हैं। तो एलू रोज सिटी कहा गया है बंगलुरु को, गुलाबों का शहर, और वहां से आते हुए एलू इक्कीस पे चार। कम से कम साठ से पैंसठ चाहिए ही चाहिए। क्या अच्छा घुमाव था गेंद का, टर्न और बाउंस। देखिए सनी कस्बे के पास टर्न और बाउंस था, यहां पर एलू के पास भी टर्न और बाउंस है। Back of the hand, lovely turn. Khandala के घाट पर जिस तरह रास्ता मुड़ता है अंगड़ाई लेता हुआ, वैसे मुड़ती हुई गेंद।
ये सब आपको मिला है देखिए यूट्यूब के माध्यम से, जो बहुत बड़ा मंच है, इसमें सेवेंटी सेवेंटी की पूरी टीम, एक अच्छा कार्य किया जा रहा है।
इस बार बल्ले के मुंह को खोला, सनी के पास लेते हुए एक रन। बिल्कुल जो मिले समेट लो। जिनके ऊपर जिम्मेदारियों का बोझ होता है उन्हें रूठने का हक नहीं होता है। जिम्मेदारियां हैं, घर का जो बड़ा बेटा है उसमें जिम्मेदारी है, वो ये नहीं कह सकता पापा आज काम पे नहीं जाऊंगा, छोटे भाई बहन का क्या होगा। वैसे ही बैटर्स का भी है, अगर हम नहीं खेलेंगे तो कौन खेलेगा। हमें डगआउट वालों को खुशियां देनी है। Enjoy your cricket, enjoy the walk, smell the grass. इस बार जन सनाटेदार सिक्स ठोक डाला।
देखिए डीप इन गए, डीप बैकवर्ड स्क्वायर के ऊपर से फ्लिक किया गया बल्लेबाज की ओर से। इस प्रकार स्कोर अब जा पहुंचा है अट्ठाईस रन। पारी का ये तीन ओवर की समाप्ति और तीन ओवर की समाप्ति पर स्कोर है अट्ठाईस रन, चार विकेट के नुकसान के ऊपर। जय Yadunandan Rajkot, L K star Rajkot.
Twinkle twinkle little stars, L K stars are the shining stars. Jonty Sarkar बताते हुए, मैं कलकत्ता से चिखली गुजरात दर्शन के लिए नहीं आया, मैं खेलने आया हूं, मैं खेलेगा।
आसमान की ऊंचाइयों को छूती हुई वो गेंद अब गई हमारे दर्शक के पास। जो बोरिंग cricket था अचानक ही इस मैच में मोड़ लेकर आए हैं जॉन्टी सरकार। cricket में एक मुहावरा है, take the attack back to the opposition. विपक्षी टीम पे हा, हावी हो जाओ। नए ओवर की शुरुआत होगी। twenty-eight for the loss of four after three. Jonty two ball seven, Sagar Ali seven ball nine. नए ओवर की शुरुआत दूर वाले छोर से। बॉलर है वीरू वाघेला। आज सौराष्ट्र दिवस है। सौराष्ट्र की चारों टीमों का आज आपने देखा। घर घर सौराष्ट्र, घर घर cricket, घर घर बिग बैश। गुजरात धमाका big bash brought to you by seventy seventy Niket Sports, Tarif Bhai Syed and Hemant ji Baniyal. बहुत बढ़िया गेंद वीरू वाघेला। क्या कहेंगे अजीज भाई?
देखिए बल्लेबाज को देखा, उसके बाद में हल्का सा ऑफ ब्रेक किया गया ये और गेंद गई विकेट कीपर कृष्णा सातपुते की दिशा में। कृष्णा के दाईं और बाईं और भी फील्डर को शामिल किया जा रहा है। डीप स्क्वायर लेके डीप मिड विकेट है, deep long on, short long off, deep extra cover, short cover point, short third man.
इस बार स्ट्रोक प्ले अच्छा था, लेकिन एक एक रन से काम चलाना पड़ रहा है। लेकिन यस, जॉन्टी सरकार और सागर अली, इन दोनों को ही काम करना होगा। सुंदरबन के जंगलों में जब सफेद बाघ की दहाड़ सुनी जाती है, the royal Bengal tiger, और जॉन्टी को जब हमने पूछा खेला होबे, तो उन्होंने कहा खेला होबे। Jonty on strike, two ball seven, twenty nine for four. Jai Yadunandan L K star Rajkot. बहुत ही फ्लुएंट ड्राइव और एक रन। अजीज भाई, अभी भी क्या लग रहा है आपको, ये स्कोर साठ टच करेगा? प्रोजेक्टेड स्कोर तिरेपन का बता रहा है।
ये पचपन साठ पैंसठ के आसपास जा रहा है और दोनों बल्लेबाज देखें मेरिट पे अब स्ट्रोक को खेले, जहां कमजोर गेंदे उसके ऊपर पिछले ओवर में आपने देखा दो सिक्सर लगाए, दो सिंगल भी लिए गए। ये मेरिट और मैजिक बेसिक है उसके ऊपर जा रही है टीम।
बॉल को मेरिट पर खेलना है, जैसी गेंद वैसा स्ट्रोक। अच्छी गेंद को इज्जत देंगे, खराब गेंद को हम नसीहत देंगे।
सीधे बल्ले से बिल्कुल वी में खेलते हुए अभी भी मेरे ख्याल से सागर अली थोड़ा ठहराव वाली पारी खेल रहे हैं। किसी को पारी को संभाल कर चल रहा है। नरम गरम ट्रीटमेंट है, एक नरम तो दूसरा गरम, गरम वाला नरम हो जाए तो नरम वाला गरम, नरम गरम दोनों को करने हैं रन बनाने का करम। इकतीस पे चार वीरू कावेरी एंड से। इस बार जितना उम्दा शॉट उतना ही बढ़िया कैच। जॉन्टी सरकार विश्वास नहीं कर पा रहे कि उनका कैच लपका गया है। अजीज भाई, पारी की शुरुआत के पहले हमारी फील्डिंग के ऊपर बात हुई थी और उस पर आर ए आर फाउंडेशन की फील्डिंग काबिल तारीफ।
खरी उतरे देखे, फील्डिंग के अनुरूप गेंदबाजी की गई, वहां फील्डर्स को शामिल किया गया था शॉर्ट लॉन्ग ऑफ के स्थान के ऊपर से। ये मतलब गैप नहीं ढूंढ पाए बल्लेबाज और असलम सिकंदर भट्टी ने कुल मिलाकर ये तीसरा कैच लिया है। अच्छी फील्डिंग्स रही है सिकंदर भट्टी की ओर से, पिछले साल का हिस्सा भी थे राजशक्ति रिबड़ा की ओर से, विनिंग टीम के मेंबर्स थे और ये पूरे चांस दिए गए थे पिछले साल साकिर काकू की ओर से। कई कई मतलब असलम मुटवा को पिछले साल उन्होंने खिलाया इसी प्रतियोगिता में।
नए बैटर है दिलीप बिजवा, वीरू वाघेला को मिलती हुई तीसरी सफलता। वीरू वाघेला स्वयं प्रोत्साहित खिलाड़ी है और जीवन के ऐसे दौर से वो गुजर रहे हैं। देखिए हमारा सब्सक्राइबर मीटर, सौराष्ट्र में उन्हें कहा जाता है साइलेंट किलर। अरे ये साइलेंट किलर नहीं, ये जायंट किलर है। बड़े बड़े सुरमा बल्लेबाजों को उसने आउट किया है। कबीर जिंदा रख, फकीर जिंदा रख, सुल्तान बन जाए तो तेरे अंदर का फकीर जिंदा रख। कामयाबी सर में नहीं चढ़नी चाहिए। कई लोग हैं जो कामयाब हैं, लेकिन जब कामयाबी सर में आती है तो सरदर्द बन जाती है। इकतीस पे पांच दिलीप बिजवा जॉन्टी की जगह लेते हुए सागर अली दस बॉल ग्यारह not out, Veeru आठ रन तीन विकेट। एक अच्छा ओवर यहां पर समाप्त करते हुए दिलीप बिजवा ने शॉट शायद नहीं, अब रिफर किया गया व्हाइट बॉल के लिए। इंदौर से भी कई बड़े क्रिकेटर्स आपने मध्य प्रदेश cricket में देखे, लेकिन उसमें सरे फहरिस्त खिलाड़ी है Dilip Bijwa. Fair delivery, over समाप्त।
वेल लेफ्ट कर दिया था, शॉट ऑफर करते तो शायद कुछ हो सकता था। क्या बोलेंगे उसका एनालिसिस बता।
वीरू वघेला ने देखिए दो ओवर किए, दो ओवर कोई मिनट नहीं, आठ रन तीन विकेट, ये उनका bowling एस एस रहा है। प्रति ओवर केवल चार रन खर्च किए और इकोनॉमी रही उनकी दो ओवर में, और तीन बहुमूल्य विकेट लिए गए are are foundation Ribda के लिए। पहले देखिए ये अधिकतर टीम ये भी चाहती है हरीश पंड्या सर कि उनके जो प्रमुख गेंदबाजी उनको दो दो ओवर करवाए जाए, और ये कार्य किया जा रहा है R F R R foundation Ribda eleven के कप्तान की ओर से भी।
कल हमने देखा जिग्नेश पटेल और अंकित कल्की दोनों ने पहले चार ओवर किए, उसके बाद इरफान मलिक और Rajesh Sote. I mean have your game plan in place, plan A, plan B, plan C, plan का बैकअप प्लान, बैकअप प्लान का बैकअप प्लान। सबसे बड़ी बात है तैयारी में रहना। Plan for the best and be prepared for the worst. नया ओवर करेंगे सनी कस्बे, चार ओवर इकतीस रन पांच विकेट। अब bowling के लिए आ चुके हैं, अरे सनी सनी है, bowling जब करता है सनी, यहां पर एक ओवर आठ रन दो विकेट। सोचिए सनी और वीरू ने मिलकर अपने आपस में पांच विकेटें बांट ली। सनी ने वीरू को कहा दो मेरी तीन तेरी, मैच जीतने में कहीं ना हो जाए देरी। सागर अली टैप करते हुए खेला, हालांकि शॉट में ज्यादा ताकत नहीं थी। एक रन मिला, दूसरे के लिए दौड़ चले, जी हां, दूसरा रन तेजी से पूरा करते हुए तेज दौड़ लगाई थी। दिलीप बिजवा भी बहुत तेज दौड़ते हुए आए थे, मानो इंदौर से भोपाल दौड़ती हुई लग्जरी बस की तरह। और स्कोर आगे बढ़ता हुआ तैंतीस से पांच। देखिए रन अपने आप नहीं बनेंगे, रन बनाने पड़ेंगे, मेहनत करनी होगी। लेफ्टी राइटी कॉम्बिनेशन का एडवांटेज है। सनी की गेंद, बैठक शॉट, सागर अली ने सुरेश रैना की झलक ताजा की। सागर की झलक सबसे अलग।
डीप इन के डीप मिड विकेट के ऊपर से देखिए एक स्लॉग स्वीप किया गया है बल्लेबाज की ओर से। स्कोर अब जा पहुंचा है जय यदुनंदन एलके स्टार का उनतीस।
बिल्कुल सागर अली दिल के अंदर एक तूफान बनकर खेल रहे हैं। बैठक शॉट, सुरेश रैना की झलक दिखी वहां पर, मन ही मन में बोल रहे होंगे बंगाली में, कॉर्बो लॉर्बो जीतबो। एक रन पूरा किया, दूसरे की दौड़ लगा चुके दिलीप बिजवा, तेज कदम भागते हुए रनआउट का खतरा, लेकिन दो और। बिल्कुल रन इसी तरह चुराने पड़ेंगे, रन क्यों नहीं बनेंगे। बल्लेबाजी ये दुकानदारी की तरह है, दुकानदार अपने गल्ले पर बैठेगा, ग्राहक अपने आप आएगा, धंधा अपने आप होगा। क्रीज में खड़े रहे। इकतालीस फॉर फाइव, एक समय था नौ पर तीन, इकतालीस पर पांच। थोड़ी सी कॉस्मेटिक सर्जरी की गई है इस पारी पर। तेरह बॉल इक्कीस की पारी सागर अली की। जी हाँ, ये पांच कप्तान Bunty Patel, Mayur eleven M K, M U C C Sambalpur Odisha Yogesh Penkar, C S K Dhamaka Avinash Rana Babbu, Nilesh Dada Bhintade Dhankawadi Pune Akash Chindariya और बालाजी इलेवन सुमित ढेकले। पांच अलग अलग कलर्स हैं, रंग से रंग जुड़ते हैं। तो ये sachin परमार जो थाई फाइव का स्टेप करता है, मासूम चेहरा वार गहरा, sachin परमार।
મસ્ત સ્વભાવનો માણસ ને સાહેબ,
सौराष्ट्र के प्लेयर्स का एक चीज है,
સ્વભાવ
बिल्कुल केयर फ्री एटीट्यूड रहता है।
બરાબર વાત.
जोयु जाहे भाई। इकतालीस फॉर फाइव, सनी इस ओवर में अब तक दस रन दे चुके हैं पहली तीन गेंदों में, और ये वो टर्न अराउंड स्टेज है जय यदुनंदन एल के स्टार राजकोट के लिए। अगली नौ गेंदों में अगर बीस रन और आते हैं तो इकसठ, at least sixty, more than sixty, more than welcome. इस बार उठा दिया है और गेंद जाएगी डीप मिड विकेट बाउंड्री के बाहर, छह रन। हद में रहोगे तो लिहाज देखोगे, पार करोगे तो मिजाज देखोगे। बॉल का टर्न और टप्पा पहले ही पढ़ लिया था, पूरा समय था उस गेंद को पुल करने का। सैंतालीस फॉर फाइव।
अच्छा स्ट्रोक खेला, देखिए ये टाइम लिया जा रहा है, इस ओवर में दो दो रन भी लिए गए, दो छक्के भी लगाए गए और ये जानते हैं सागर अली कि मैं अच्छा खेला और यही खेलना चाह रहा है बल्लेबाज।
अच्छी बल्लेबाजी का मुजाहरा पेश करते हुए शुरुआत में शांत रहे थे, लेकिन शांत दिखने वाला सागर अली के अंदर एक ज्वालामुखी था जो फटने को तैयार था। विध्वंसक, विस्फोटक, विनाशक पारी उनके द्वारा। स्कोर अब आगे बढ़ता हुआ अड़तालीस पे पांच, सागर अली पंद्रह अट्ठाईस। सनी कस्बे अपनी आखिरी ओवर करेंगे। सनी कस्बे पहले ओवर में आठ रन दो विकेट, इस ओवर में सत्रह रन कोई विकेट नहीं। ये cricket है। जो विकी भोईर ने कल हैट्रिक लिया उसी विकी भोईर को पच्चीस रन मिले। So that's cricket. Bijwa miss करते हुए स्विंग एंड मिस। पांच ओवर का खेल समाप्त, अड़तालीस। अजीज भाई यहां से क्या उम्मीद है? मैं यहां से एटलीस्ट पंद्रह पकड़ रहा हूं, आ, आपके विचार क्या होंगे इस पर?
यही कि बारह पंद्रह की ओर जाएगी टीम, ये कि अड़तालीस बारह बनाएंगे तो साठ हो जाएगा, साठ पैंसठ ये एवरेज स्कोर भी। और सागर अली जानते हैं, सागर अली देखे पहले क्रीज के ऊपर टाइम बिताया गया, जो मतलब अच्छी गेंद थी उनको सम्मान दिया गया उनकी ओर से, मतलब जो अच्छी गेंदें थी उसके ऊपर भी क्वालिटी स्ट्रोक खेले गए चले, ऐसे नहीं कि कोई खराब गेंदें की गई थी, एक मतलब एक टाइमिंग के साथ स्ट्रोक को खेले गए सागर अली की ओर से। उनके ऊपर विश्वास एक बहुत दूर से आया है, एक गुजरात के मेहमान भी है, ऐसा नहीं है मेहमान है इस ग्राउंड के ऊपर। Seventy seventy Nikesh sports present Gujarat Dhamaka big bash का ये दूसरा संस्करण एक ऊंची समय को छू रहा है ये tournament.
Sachin Parmar R A R cup में बेस्ट बॉलर, छह लाख नवासी हजार एक सौ अट्ठानवे पर हम पहुंचे हैं। दोस्तों एक बार फिर अपने मोबाइल को निकालिए एक और देख लीजिए आपने सब्सक्राइब किया है अथवा नहीं। आप चैनल को सब्सक्राइब करें सेवेंटी सेवेंटी लाइव। स्ट्राइक पर सागर अली, पंद्रह बॉल अट्ठाईस, bowler Sachin Parmar, lefty to lefty, बहुत बढ़िया शॉट है, कम से कम एक रन मिलेगा। स्कोर आगे बढ़ता हुआ उनचास फॉर फाइव। कृष्णा गौड़ी ने गेंद को रोका था। बहुत स्ट्रॉन्ग batting लाइनअप है यहाँ पर आर ए आर फाउंडेशन के पास भी। कृष्णा सातपुते जैसे खिलाड़ी इस टीम में हैं, कृष्णा गौड़ी इस टीम में है, दो स्ट्रॉन्ग बैटर्स, बहुत अच्छा कवर ड्राइव और एक रन। स्कोर हो गया पचास पे पांच। अब ये पचास रनों ने क्या किया है, डगआउट में बैठे बॉलरों की आंख में चमक लाई है। यस, हवा लड़ी ले हूं। Fifty for five.
बहुत बढ़िया स्ट्रोक, लेकिन देखिए रन नहीं मिल पाएगा। सागर अली तकनीकी रूप से बहुत अच्छी सुचारू पारी उन्होंने खेली है। ये पारी धाकड़ हो सकती थी अगर कोई एक आध बल्लेबाज शुरुआत में उन्हें सपोर्ट करता, लेकिन बहुत मैच्योर इनिंग्स, परिपक्वता की परिभाषा को यहां सही ठहराते हुए पचास पे पांच, एक रन मिलेगा। स्कोर आगे बढ़ता हुआ इक्यावन पर पांच। sachin परमार की भी तारीफ करनी होगी, आखिरी ओवर करने के लिए एक जिगर चाहिए होता है और नाप तोल कर गेंदबाजी की है, स्टंप टू स्टंप। चार गेंदों में केवल तीन रन दिए अजीज भाई आखिरी ओवर में, और दो गेंदे शेष, वाइड बॉल। रनों का अभियान जारी है। परफेक्ट स्टंप्स के ऊपर गेंद दागी थी, लेकिन थोड़ा सा बाहर मूवमेंट होती हुई। sachin परमार बावन पे पांच। बिजवा ने खेल दिया इस वक्त वाइड स्क्वायर लेग पर, रोकने का प्रयास, बहुत ही उम्दा फील्डिंग वीरू वाघेला, और यहां पर रनआउट होते हुए दिलीप बिजवा। बाएं हाथ के खिलाड़ी के बाईं ओर गेंद आई, वीरू वाघेला स्वयं बॉलर है, इसके लिए उनका थ्रोइंग आर्म बहुत स्ट्रांग है, ये वजह थी कि बिजवा रनआउट हुए।
फील्डिंग उच्च उच्च स्तरीय की रही है। देखिए फील्डिंग करने वाली टीम की ओर से स्कोर है स्कोर बोर्ड के ऊपर बावन रन पांच विकेट के नुकसान के ऊपर। पारी का छठा और आखिरी ओवर चल रहा है। दिलीप बिजवा रन आउट रहे हैं, दूसरे छोर के ऊपर है सागर अली नॉन स्ट्राइक एंड के ऊपर अठारह गेंदों के ऊपर तीस रनों के ऊपर पारी खेल रहे हैं।
थोड़ा मायूस दिलीप बिजवा, देखिए किस तरह कैमरे ने पकड़ा है और बाएं हाथ से लेकर अब दाएं हाथ में गेंद दी। What a throw Krishna Satpute, all he had to do is to just get him out. Shaurya Sanandiya ये नए बैटर है, आखिरी बॉल है, इस पर अगर छह आते हैं तो उनसठ और दस के रन रेट से चेस करना होगा। एक एक रन काम में आता है कभी कभी। संकट समय पर जेब में पड़ा हुआ पैसा और मैच में संकट समय बनाए गए रन, ये काम में आते हैं। बाकी अजीज भाई आप जैसे दोस्त हैं। शौर्य साणंदिया बच्चे वसीयत पूछते हैं, रिश्ते हैसियत पूछते हैं। अजीज भाई आप जैसे कुछ दोस्त हैं जो खैरियत पूछते हैं। Fifty three for six, last ball of the first innings. Sachin Parmar from Kaveri end. इस बार उठाया, कैच आउट हो जाएंगे ऐसा लग रहा है। कृष्णा सातपुते के हाथ में आता हुआ कैच, बहुत भव्य वापसी यहां पर। sachin परमार की तारीफ करनी होगी। आखिरी ओवर में केवल पांच रन दिए और एक विकेट लिया। सागर अली की लड़ाई जो है ये वाकई में रंग लाई है, लड़ने के लिए कुछ ताकत जरूर मिली है, लेकिन वो कहते हैं ना, जो शेष है वो विशेष है, बाकी सब अवशेष है। तो जो है उसके जरिए लड़ाई लड़ेंगे। sachin परमार देखिए किस तरह बताते हुए विकेट कीपर को, और दोनों उंगलियां ऊपर और ऊपर वाले का शुक्रिया अदा किया फ्लाइंग किस के जरिए। बहुत ही उम्दा bowling एक्शन और कृष्णा सातपुते के दस्तानों में कैद होती हुई गेंद। चौपन चौपन रन, चौवन रनों का लक्ष्य है। देखिए हमारे कुछ दर्शक घर की ओर जा रहे हैं, लेकिन आप सभी से प्रार्थना है कल बड़ी संख्या में आइए। जाते जाते अपने मोबाइल को खोलिए और सेवेंटी सेवेंटी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये दूधिया रोशनी में खूबसूरत दिखता हुआ मैदान। मैच समरी आपके सामने पहली पारी की। किरण पवार चार बॉल आठ, सागर अली अठारह बॉल तीस not out, Piku Paul निराश दो बॉल शून्य, शाकिर काकू एक बॉल शून्य, बेहतरीन कैच था शाकिर का। अरशु दो बॉल चार, जल्दबाजी की। जॉन्टी सरकार चार बॉल आठ, दिलीप चार बॉल दो, शौर्य एक बॉल शून्य। एक एक्स्ट्रा दिया गया केवल, ये बड़ी बात है। bowling में एलू एक ओवर पंद्रह रन, सनी दो ओवर पच्चीस रन दो विकेट, sachin एक ओवर पांच रन एक विकेट, वीरू वाघेला दो ओवर आठ रन तीन विकेट। फॉलो विकेट्स पहला आठ, दूसरा आठ, तीसरा नौ, चौथा तेरह, पांचवा इकतीस, छठा तिरपन और सातवां तिरपन। दूसरी पारी की शुरुआत होने जा रही है और हमारे कमेंटेटर चंद्रकांत शेट्टे और राज चौहान जुड़ने जा रहे हैं, लेकिन जाते जाते यही एक मंत्र रहेगा यहाँ जय यदुनंदन एल के स्टार रिबड़ा के लिए। राहत इंदौरी साहब का एक शेर अर्ज करना चाहूंगा। तूफानों से आंख मिलाओ सैलाबों पे वार करो, तूफानों से आंख मिलाओ सैलाबों पे वार करो, मल्लाहों का चक्कर छोड़ो तैर के दरिया पार करो।
शुक्रिया voice of India Harish sir, voice of Gujarat Ajit sir. Nikesh sports present Gujarat Dhamaka big bash twenty twenty four और कल है फाइनल डे और फाइनल डे का पहला मुकाबला होगा सी एस के धमाका जगत सरकार। उस टीम में संजू कनौजिया, करण अंबाला खेलते हुए नजर आएंगे। बब्बू राणा इस टीम के कप्तान है और उनके सामने और एक बड़ा कप्तान M U C C Sambalpur Orissa Yogesh Penkar. इनके बीच का पहला मुकाबला होगा। कल के दिन का दूसरा मुकाबला मयूर इलेवन एम के बंटी पटेल और बंटी पटेल के साथ इस मैच की विजेता टीम होगी। कल के दिन का जो दूसरा मुकाबला होगा, सभी की निगाह है, पूरे भारत की निगाह है इस टूर्नामेंट के ऊपर। और कल के दिन का तीसरा मुकाबला भी काफी तगड़ा ही होगा। बालाजी इलेवन सुमित ढेकड़े जिस टीम के कप्तान है और सामने नीलेश दादा भिंताड़े स्पोर्ट्स फाउंडेशन धनकवड़ी पुणे आकाश चिंदारिया सुमित ढेकले के सामने नजर आएंगे। तो ये मुकाबला भी काफी तगड़ा होगा। तो पांच बड़ी टीमें दाखिल हो चुकी है अंतिम छह में और एक टीम कौन सी होगी? एक तरफ शाकिर काकू है, दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो कृष्णा सातपुते है। तो इनमें से किसकी टीम होगी ये पता चलेगा आने वाले आधा घंटे में। मेरे साथ राज चौहान भी जुड़ चुके हैं, गुजरात की काफी मशहूर कमेंटेटर। और इम्पैक्ट सर, जरा इम्पैक्ट का इंफॉर्मेशन।
सर जरा इंपैक्ट प्लेयर की इंफॉर्मेशन। हाँ, किरण पवार की जगह सुमित आए। एक बड़ा मुकाबला आपके सामने, दो बड़ी टीमें मैदान के ऊपर दाखिल हो चुकी है। एक तरफ आर ए आर रिबड़ा और दूसरी तरफ जय यदुनंदन एल के स्टार राजकोट। दो राजकोट की बड़ी टीमें आमने सामने है। आज के रात का एक अहम मुकाबला। tenniscricket विश्व के बड़े बड़े खिलाड़ी है इस टीम में और खुद का पहला और पारी का पहला ओवर लेके गेंदबाजी के लिए खुद का पहला और पारी का पहला ओवर लेके गेंदबाजी के लिए रोहित कुमार शर्मा। rohitsharma है, मगर ये rohitsharma है बिहार के, बिहार से दाखिल हुए हैं इस टूर्नामेंट के लिए। तो देखना होगा ये बिहार का एक नौजवान खिलाड़ी, बिहार में कुछ सरफराज बाहुबली जैसे बहुत काफी अच्छा खेल रहे हैं इस वक्त, बिट्टू मैक्सी और और एक सितारा बिहार से नजर आता हुआ गेंदबाजी के लिए रोहित कुमार शर्मा। पहली गेंद upper cut, Krishna Satpute, branded stroke, गेंद सीमा रेखा पार, चार रन।
देखिए सर, अच्छी शुरुआत हुई है। जब भी कमेंट्री में हमारी एंट्री हुई तो चौके या सिक्सर के साथ शुरुआत की गई, तो कृष्णा ने भी इस बीच देखिए अपराइट पोजीशन में अपर कट और बैकवर्ड पॉइंट की दिशा में सेवेंटी सेवेंटी क्रैकिंग चौका।
पिछले बीस साल से tenniscricket की दुनिया पे छाए हुए हैं, इनका नाम है कृष्णा सातपुते। महाराष्ट्र के सोलापुर डिस्ट्रिक्ट के माढ़ा तहसील के कुर्डवाड़ी से बिलोंग करते हैं और पिछले बीस साल tenniscricket विश्व में कृष्णा सातपुते इस नाम के चर्चे हैं। सामने है बिहार का एक तेज तर्रार गेंदबाज रोहित कुमार शर्मा, सामने कृष्णा सातपुते। कृष्णा सातपुते और एक बेहतरीन स्ट्रोक, रुकाने की कोशिश, अच्छी फील्डिंग रही है वहां शाकिर काकू की।
एक अच्छा फील्डिंग परफॉर्मेंस देखने को मिला यहाँ पे। थर्टिया सर्कल पावर प्ले चलता हुआ अच्छा ड्राइव देखने को मिला था। ब्यूटीफुल स्ट्रोक कृष्णा, साकिर काकू ने बेहतरीन तरीके से गेंद को रोका, अपनी टीम के लिए रन बचाने का काम किया। रन बचाना पड़ेगा अगर आगे जाना है तो।
कृष्णा सातपुते इस मैच को जीतने के लिए रनों की आवश्यकता है, चौवन रनों की आवश्यकता है इस मैच को जीतने के लिए।
सिकंदर, ओहो, स्वीट हिट किया और ये स्वीट भी था, भेज दिया सिकंदर ने दूर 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 दूर, बहुत दूर, छह रन।
सिकंदर भट्टी ने अपने होने का वजूद पेश किया और सीधे अपने डगआउट के पास गेंद आई थी। देखिए किस प्रकार से रिवर्स स्वीप में खेला शॉट और ऊपर भी गई और दूरी भी मिली, हमारे अंपायर सर की मंजूरी भी मिली और डगआउट में वहां पे कृष्णा गौली ने कैच किया। बेहतरीन शॉट सिकंदर भट्टी।
क्या जबरदस्त शुरुआत रही है यहाँ आर ए आर टीम की। और कृष्णा गौली, कृष्णा गौली ने कैच लिया, तुलजापुर से बिलोंग करते हैं और एक बेहतरीन खिलाड़ी है। और क्या स्ट्रोक खेला है सिकंदर भट्टी, और एक बड़ा सितारा है सिकंदर भट्टी। सुरेंद्र नगर का सुपरस्टार सिकंदर भट्टी, उनके बैट से आया हुआ एक बड़ा स्ट्रोक। और रोहित कुमार के खिलाफ स्ट्रोक तो आ चुके हैं शुरू में, मगर ये कमबैक करना होगा। ये बड़ा मैच है, बड़ा मुकाबला है, काफी मात्रा में दर्शक देख रहे हैं इसे। ओहो, यहाँ रोहित कुमार शर्मा ने कमबैक किया, कुछ स्ट्रोक आए, उसके बाद ये कमबैक था रोहित कुमार शर्मा का। और आज बिहार राज्य से भी खिलाड़ी खेल रहे हैं इस टूर्नामेंट में।
अच्छी गेंद थी, वापसी करवाई। इस बीच पहली गेंद के ऊपर चौका आया था, उसके बाद एक सिंगल, उसके बाद एक सिक्सर, उसके बाद डॉट, यानी rohitsharma की वापसी।
रोहित अगली गेंद इस बार जड़ में किया, इस गेंद को सामने खेला मिड ऑन की दिशा में, जब तक फील्डर आते थ्रो भी किया और एक रन से स्कोर आगे बारह रनों पर। ये बड़ा मुकाबला है, कड़ा संघर्ष, यहां से जीतेंगे तो अंतिम छह में जाएंगे। तो कौन सी टीम होगी वो, शाकिर काकू की या कृष्णा सातपुते इनकी?
इंतजार रहेगा। वैसे तो कांटे का मुकाबला है, एक अच्छा फील्डिंग परफॉर्मेंस भी देखने को मिला और रनिंग बिटवीन भी अच्छा देखने को मिला। क्वालिटी रनिंग बिटवीन के साथ सिंगल रन पूरा किया दोनों खिलाड़ियों ने और सिंगल जोड़ा, बारह रन बन चुके इस बीच वहां से R A R Ribda.
Krishna Satpute batting के लिए, कृष्णा सातपुते इस गेंद को मिड विकेट की दिशा में खेला उन्होंने, एक रन पूरा करेंगे, एक रन से स्कोर आगे जाता हुआ। पहले ओवर की समाप्ति हो चुकी है। रोहित कुमार शर्मा इन्होंने गेंदबाजी की और पहले ओवर के बाद रन बने हैं बिना कोई विकेट खोए, तेरह रन यहां बन चुके हैं आर आर रिबड़ा।
छह गेंदों के ऊपर तेरह रन की पार्टनरशिप दोनों खिलाड़ियों के बीच में। वहां पे देखिए हमारा जो मीटर है छह लाख नवासी हजार, अब छह लाख नब्बे हजार खत्म होने को है। तो प्लीज सपोर्ट कीजिए, जो भी ग्राउंड के ऊपर उपस्थित है प्लीज अपना मोबाइल ओपन कीजिए, यूट्यूब को ओपन कीजिए, वहां पे Seventy seventy live open कीजिए, वहां लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। दोनों बल्लेबाज के बीच में कुछ बातचीत चलती हुई वहां पे सिकंदर भट्टी और कृष्णा सतपुते, बहुत ही नामांकित खिलाड़ी है दोनों। अगर बात की जाए तो एक महाराष्ट्र से बिलोंग करता है, एक गुजरात से बिलोंग करता है। अब कौन जीतेगा कौन हारेगा उसका इंतजार है।
cricket के खेल में शुरुआत करने से कुछ नहीं होता, आपको अंतिम क्षणों तक अच्छा ही खेलना होता है। अभी भी तीस गेंदे शेष है, पांच ओवर का खेल अभी भी बाकी है, इकतालीस रनों की जरूरत है इस मैच को जीतने के लिए, तो यहां से कमबैक करना होगा जय यदुनंदन एलके स्टार टीम को। अच्छी गेंदबाजी करनी होगी, कुछ विकेट यहां से हासिल करने होंगे और उसी के लिए शाकिर काकू ने ये जिम्मेदारी दी है। राजू मुखिया जो दिल्ली से बिलोंग करते हैं, सुप्रीमो ट्रॉफी में भी बेस्ट बॉलर का खिताब हासिल किया था इस गेंदबाज ने दो साल पहले, और आ चुके हैं गेंदबाजी के लिए गुजरात धमाका बिग बैश निकेत seventy seventy sports द्वारा एक बड़ी टूर्नामेंट। हेमंत जी बनियाल साहब, तारीफ जी सैयद साहब और निकेत जी, इनके द्वारा ये टूर्नामेंट आपके सामने आ चुकी है। कुल मिला के बारहवां बिग बैश है और गुजरात के अंदर एक बेहतरीन टूर्नामेंट। तेरह रन बने हैं बिना कोई विकेट खोए, चौवन का पीछा करना है। कौन सी टीम होगी जो छठी टीम होगी और सुपर सिक्स में जाएगी? राजू मुखिया कृष्णा के सामने, कृष्णा के सामने और कृष्णा सातपुते एक बेहतरीन स्ट्रोक को खेला कवर्स की दिशा में, चार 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 चौका।
बहुत अच्छा स्ट्रोक देखने को मिला कृष्णा का, inside out, beautiful stroke Krishna Satpute. देखिए फील्डिंग कहां सजा की थी, वहां पे थर्टिया सर्कल के बाहर दो खिलाड़ी, एक मिड विकेट और स्क्वायर लेग के ऊपर था, वहां कवर थर्टिया सर्कल के अंदर, उसका फायदा उठाया और अच्छा स्ट्रोक।
बेहतरीन फुटवर्क और बेहतरीन टाइमिंग, दायरे को यहां दायरे के बीचों बीच यहां स्ट्रोक खेला, क्या टाइमिंग था, जगह बना ली और बेहतरीन स्ट्रोक खेला कृष्णा सातपुते इन्होंने। दुनिया दीवानी है tenniscricket की कृष्णा सातपुते, और आज भी बेहतरीन परफॉर्मेंस है कृष्णा सातपुते इनका। सत्रह रन बने हैं, चौवन का पीछा करना है। दो बड़ी टीमों के बीच बड़ी टी टूर्नामेंट में ये match R A R Ribda बनाम जय यदुनंदन एल के स्टार। ओहो हो हो, समझ ही नहीं पाए कृष्णा, फॉलिंग स्वीप करना चाहते थे मगर फॉलिंग तो हुए मगर स्ट्रोक नहीं खेल सके।
जो गेंद चाहते थे वो आई नहीं, लेकिन अपने आप का जो बैलेंस बनाया और गेंद को जो रोका वो सबसे बड़ी बात है। यहाँ पे एक अच्छी गेंद थी राजू मुखिया की और बेहतरीन तरीके से देखिए गेंद को रोकने का प्रयास किया।
राजू मुखिया सामने कृष्णा बाहर निकल कर खेले, एक अच्छा स्ट्रोक कृष्णा सातपुते इनके बल्ले से और मिड विकेट की दिशा में और एक गेंद जाएगी सीमा रेशा पार चार।
एक और चौका कृष्णा का, देखिए किस प्रकार से यहाँ पे शॉट खेला गया, थोड़ी सी चहलकदमी की ऑफ स्टंप के ऊपर आगे आए, उसके बाद फुल टॉस बनाकर मिड विकेट हिस्सा में ड्राइव कर दिया और चौका बटोरा। इक्कीस रन बन चुके हैं विदाउट लॉस।
अच्छा संघर्ष यहाँ और राजू मुखिया ने इसके पहली गेंद अच्छी की थी, मगर दूसरी गेंद पर बाहर निकल कर खेले और फुल टॉस किया गेंद को और चार रनों में भेज भी दिया। पावर पे चलता हुआ इक्कीस रन बने हैं बिना कोई विकेट खोए। कृष्णा सातपुते, ओ हो हो, फिर एक बार कमबैक और यहाँ देखना होगा, मगर शायद हिट हुई स्टंप को मगर बेल सी नहीं गिरी है।
अच्छी गेंद थी, थोड़ा आगे जरूर निकल आए थे वहां पे, वैसे देखा गया है तो आउट करने का प्रयास जरूर किया गया था। बेहतरीन गेंद थी, देखिए समझ में नहीं आई, वहां पे खेलना चाहते थे ऑन साइड के ऊपर, बॉडी के साथ टकराई, विकेट कीपर बहुत जल्दी आए वहां पे, मगर जो चाहते थे वो हुआ नहीं और डॉट गेंद रही वहां पे। एक चौका एक डॉट, एक चौका एक डॉट इस ओवर में।
अच्छा संघर्ष, अच्छा संघर्ष दोनों के बीच का। दो बड़ी बड़े खिलाड़ी है और बड़े टूर्नामेंट में है आमने सामने। कृष्णा सातपुते सामने राजू मुखिया बिग बैश धमाका में इस बार भी बाहर निकल कर खेले, वहां गेंद मुड़ी और थर्ड मैन की दिशा में ये गेंद भी जाएगी सीमा रेखा के पार। चार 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 रनों के लिए
एक और यहाँ पे प्राइस के तौर के ऊपर चौका मिलता हुआ, क्योंकि जिस प्रकार से खेलना चाहते थे यहाँ पे कृष्णा, देखिए किस प्रकार से आगे आए थे, बल्ले का किनारा लिया था वहां पे, शॉर्ट थर्ड मैन यानी कि थर्टी एट एज के ऊपर खड़े थे वहां पे, देखा जाए तो गेंद थोड़ी सी टप्पा खाने के बाद घूमी और चौके के साथ जुड़ी।
बिना कोई विकेट खोए पच्चीस रन बने हैं, चौवन का पीछा करना है। कृष्णा सातपुते सिकंदर भट्टी मैदान के अंदर इस वक्त R A R Ribda Rajkot team के लिए सामने है कृष्णा और इस बार थोड़ा सा बाहर निकलकर खेले, डायरेक्ट हिट करने की कोशिश भी थी मगर मिड ऑन की दिशा में खेला इस गेंद को। एक रन पूरा करेंगे और देखते देखते राज सर दो ओवर कंप्लीट हो चुके हैं, चौवन का पीछा करना है मगर रन बने हैं छब्बीस बिना कोई विकेट खोए।
एक अच्छी बल्लेबाजी देखने को मिली दोनों ने। देखिए सिंगल रन पिछली ओवर में सिकंदर भट्टी ने एक रिस्की रन लिया था, इस बीच देखिए हमारे छह लाख नवासी हजार अब कुछ कम पड़ रहे हैं या नब्बे होने में, तो प्लीज ग्राउंड के ऊपर जो भी उपस्थित है सपोर्ट कीजिए। नब्बे का आंकड़ा आज हमें पार करना है, आप सबका साथ चाहिए, सहकार चाहिए। सेवेंटी सेवेंटी लाइव सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। आज हमें तोहफा देना है छह लाख नब्बे हजार का। आप इसी प्रकार से सपोर्ट बनाए रखिए, आपका बहुत बहुत आभार। तो सर यहाँ पे दो ओवर समाप्त हो चुके हैं और स्कोर कार्ड के ऊपर छब्बीस रन बने। अब आने वाली चौबीस गेंदों में अट्ठाईस चाहिए, ये मुमकिन है या नहीं उसके लिए इंतजार करना पड़ेगा।
cricket का खेल है, कुछ भी हो सकता है। गुच्छों में विकेट लेने होंगे जैसे हरीश सर कहते हैं। और यहाँ शुरुआत तो अच्छी हो चुकी है, आधा लग आधा काम तो हो चुका है, मगर ये cricket का खेल है, आधा काम अभी भी बाकी है। दो ओवर हो चुके हैं, चार ओवर अभी भी शेष है। कमबैक करना होगा, डॉट बॉल करनी होगी। सुरेश नाथ पोरबंदर से बिलोंग करने वाले खिलाड़ी, राजकोट गुजरात का ही एक बड़ा सितारा और काफी सारा तजुर्बा है भी है उनके पास। सुरेश नाथ कृष्णा के खिलाफ, ओ हो हो, बेहतरीन गेंद की और गेंद को जॉन्टी सरकार के हाथ में भेज दिया। अच्छी शुरुआत।
अच्छी गेंद देखने को मिली। इस बीच थोड़ी सी फास्ट एंड फ्यूरियस गेंद चली गई सीधे जॉन्टी के पास और जॉन्टी ने अच्छा गेंदर किया विकेट के पीछे डॉट गेंद।
पोरबंदर गुजरात से बिलोंग करने वाले गेंदबाज सुरेश नाथ, ओ हो हो, और एक बेहतरीन गेंद कृष्णा सातपुते के लिए सुरेश नाथ की दांडी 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 गुल।
जिसका था इंतजार वो घड़ी आ चुकी है। देखिए थोड़ी सी चहलकदमी की, एक्सपोज कर दिया था विकेट को और वहां पे कोई गलती हुई नहीं और बेहतरीन तरीके से बोल्ड आउट और विकेट नंबर यहां से पहला ब्रेक थ्रू। जस्टिकुलेशन देखिए अपने आप से नाराज जरूर है, लेकिन वहां पे अगर पिछला स्टंप एक्सपोज होगा तो विकेट जरूर मिलेगा।
बहुत ही बेहतरीन गेंद, दो गेंद, पहली गेंद से थोड़ा सा दबाव बनाया, उसके बाद जड़ में किया सुरेश नाथ ने और कृष्णा सातपुते इनके जैसा एक बड़ा विकेट तो यहाँ आ चुका है। अच्छी शुरुआत रही, पहले पावर प्ले में छब्बीस रन बने, छब्बीस का पीछा करना था, मगर उस वक्त अगर देखा जाए तो कृष्णा सातपुते इनकी विकेट आ चुकी है और नए बैटर मैदान के अंदर वीरूबा वाघेला। क्या bowling की है आज, bowling जबरदस्त रही उनकी, फील्डिंग जबरदस्त रही, हर एक मैच में क्या फील्डिंग की उन्होंने, और अब मैदान के अंदर उतर चुके हैं batting के लिए। चोटीला राजकोट से बिलोंग करने वाले खिलाड़ी वीरूबा वाघेला, आज सभी की नजरें उनके ऊपर है, मगर यहाँ एक कमबैक करने की कोशिश है गेंदबाज सुरेश नाथ की। दो गेंदें बिंदी की उन्होंने, अभी भी ये मैच बना हुआ है, अगर विकेट आप लेंगे तो मैच में फिर एक बार कमबैक हो सकता है टीम जय यदुनंदन एल के स्टार का। मगर इस वक्त अगर मैच देखा जाए तो R A R foundation Ribda की तरफ इस वक्त तो है, मगर ये cricket है, चढ़ाव उतार तो बहुत सारे हमने पिछले तीन दिनों में देखे, कल भी देखने मिलेंगे और काफी मात्रा में दर्शक भी देखे, और कल सैलाब आने वाला है यार दर्शकों का, तो जल्द से जल्द आइए और अपने स्टैंड में बैठिए, जगह पकड़िए।
सुरेश, और एक अच्छी गेंद, वाह सुरेश वाह, तीन गेंदे लगातार डॉट की है। ये मैच खत्म नहीं हुआ। यही पोरबंदर से बिलोंग करने वाले सुरेश नाथ यहाँ कहते हुए मैं गेंदबाजी के लिए आया हूं और मैं कुछ तो करके जाऊंगा।
एक अच्छी वाइड यॉर्कर देखने को मिली, बॉडी से दूर रखा था और गेंद सीधा विकेट कीपर के साथ डॉट के साथ शुरुआत हुई। पहली गेंद डॉट रही थी, उसके बाद विकेट।
ओ इस बार भी फुल टॉस गेंद थी, थोड़ा सा बाहर निकलकर खेलने का प्रयास और एक बिंदी गेंद, सुरेश नाथ छाए हुए इस वक्त। और तीसरे अंपायर की तरफ आते हुए विरूबा। कल साढ़े तीन बजे पहले मैच की रिपोर्टिंग होगी और चार बजे मैच ठीक शुरू होगा। कल का पहला सेमीफाइनल का मुकाबला एमयूसीसी संबलपुर बनाम सीएसके धमाका। फेयर डिलीवरी, लगातार चौथी गेंद यहां डॉट की है। दबाव बनाया है खिलाड़ी ने, परिस्थितियां विपरीत थी जब ये गेंदबाजी के लिए आए थे, मगर आते ही चार गेंदे लगातार डॉट की। कृष्णा सातपुते जैसा एक बड़ा विकेट हासिल किया और यही कहते हुए कि अभी ये मैच खत्म नहीं हुआ, सुरेश नाथ है ना। सिकंदर भट्टी और वीरूपा वाघेला, और एक उसी तरीके से गेंद करने की कोशिश जरूर थी, वाइड यॉर्कर करने का प्रयास था, मगर भेज दिया इस गेंद को सीमा रेखा के बाहर पॉइंट की दिशा में चार रनों के लिए चौका।
एक और बेहतरीन यहां से फोर जोड़ता हुआ और बेहतरीन तरीके से वीरूपा वाघेला एक अच्छे बल्लेबाज है। वैसे देखा जाए तो वाइड यॉर्कर के ऊपर अच्छा ड्राइव देखने को मिला, बैकवर्ड पॉइंट की दिशा में गेंद गई थी, चार रन के लिए तीस रन बन चुके हैं, दो असर ये पांच गेंद। और सुरेश ने अच्छी गेंदबाजी की थी, वैसे चार गेंद डॉट रही थी जिसमें एक सफलता हासिल की थी और एक चौका जुड़ा था। तो इस बीच वीरूपा वाघेला ने अपना अकाउंट ओपन किया चौके के साथ। अब तीस रन एक विकेट के नुकसान के बाद दो असर या पांच गेंद।
थोड़ा सा तीस रन बने हैं, दबाव बनाया था लगातार चार बिंदी गेंदे करने के बाद, मगर चौका या जड़ा और एक गेंद उसे स्विच हिट करने का प्रयास, मगर कामयाब नहीं रहे। पांच गेंदे डॉट की, एक विकेट हासिल किया, एक चौका जरूर आया है, मगर अच्छी गेंदबाजी रही, अपनी टीम के लिए कमबैक किया है। और अभी भी ती मैच ये बना हुआ है, तीन ओवर के बाद तीस रन बने हैं और इस मैच को जीतने के लिए अठारह गेंदे शेष और चौबीस रनों की जरूरत। कल का फिर एक बार कल के मैच के लिए कल के कल का पहला मुकाबला आ, सुपर सिक्स का होगा और सुपर सिक्स के लिए सीएसके धमाका और उनके खिलाफ एमयूसीसी संबलपुर का ये मुकाबला होगा। और ये मुकाबले के लिए दोनों टीमों को रिपोर्टिंग साढ़े तीन बजे यहाँ करनी है। चार बजे ठीक पहले सुपर सिक्स का मुकाबला शुरू होगा।
मयूर इलेवन एम के बंटी पटेल, उनके खिलाफ कौन सा खिलाड़ी खेले, कौन सी टीम रहेगी, इसका जवाब तो आने वाले तीन ओवर ही देने वाले हैं। मगर ये मुकाबला कल का दूसरा मुकाबला होगा। तीसरा मुकाबला और एक बिग फाइट, बालाजी इलेवन बनाम नीलेश दादा बिंताड़े इलेवन धनकौड़ी पुणे के बीच होगा ये तीसरा मुकाबला।
बेहतरीन तरीके से तीन ओवर की समाप्ति हो चुकी है, चौथे ओवर की शुरुआत होने जा रही है। अठारह गेंदों में चौबीस रन चाहिए। अठारह गेंद चौबीस रन, ये आखिरी गेंद तक जाएगा या जल्दी पूरा किया जाएगा उसका इंतजार रहेगा। अठारह गेंद चौबीस रन,
अठारह गेंदे चौबीस रनों की जरूरत। जिस तरह से सुरेश नाथ ने चार रनों का ओवर किया, उस ओवर के ओवर के कारण मैच में टीम यहां आ चुकी है। मगर यहां राजू मुखिया को फिर एक बार आमंत्रित किया गया है गेंदबाजी के लिए। क्या यहां से कुछ विकेट हासिल करेंगे? टीम को अगर मैच में लाना है तो डॉट बॉल और विकेट हासिल करने होंगे। सिकंदर भट्टी और वीरू, ये दो बैटर मैदान के अंदर। पहली गेंद को यहां स्विच हिट के रिवर्स के जरिए खेला और भेज दिया सीमा रेखा के बाहर। सिकंदर छह रन।
बेहतरीन तरीके से पिक किया था सिकंदर ने और किस प्रकार से देखिए रचनात्मक शॉट, वहां पे बेहतरीन शॉट और गेंद गई सीधे बाउंड लाइन के बाहर छह रन के लिए। यहां से आगाज हो चुका है इस ओवर से सिकंदर का, अब अंजाम कौन देगा?
उछाल थोड़ी सी ज्यादा थी, बाहर की तरफ ये गेंद जा रही थी और उसे छह रनों में भेज दिया सिकंदर भट्टी ने। दबाव जो थोड़ा सा बनाया था सुरेश नाथ ने उसे हटा दिया। कैच पकड़ने की कोशिश बार बार दर्शक कर रहे हैं, मगर इस बार नाकामयाब रहे। सभी का स्वागत होगा। इस बार बाहर निकलकर खेले, हवा में गेंद, खिलाड़ी गेंद के नीचे। हालांकि पहले गेंद पर छक्का जरूर आया था, मगर उसके बाद कमबैक राजू मुखिया का और एक विकेट का पतन।
एक और विकेट यहां से। वैसे सिकंदर अच्छी बल्लेबाजी कर रहे थे, तेरह निजी स्कोर बना चुके हैं, लेकिन इस बीच थोड़ा सा आगे आए और कवर के ऊपर से खेलना चाहते थे, लेकिन गेंद काफी देर तक ऊपर रही और पीछे खिलाड़ी थी बाउंड लाइन के ऊपर, वहां पे कोई गलती नहीं हुई और अच्छा कैच, और वहां पे भरत राम ने वहां पे अच्छा कैच जरूर किया और एक विकेट का पतन हुआ।
इस बार कदमों का इस्तेमाल किया, बाहर निकलकर खेले, कवर्स की दिशा में ये गेंद थी और टाइमिंग उतना नहीं कर पाए। अशु खान ने कैच लिया।
और एक गुजरात का एक बड़ा सितारा मैदान के अंदर भरत राम। राजू मुखिया पहली गेंद पर गलती कर बैठे, मगर उसके बाद तुरंत ही विकेट ले लिया। अभी भी सोलह गेंदें शेष है और मैच जीतने के लिए अठारह रनों की जरूरत। अभी भी दर्शक देखिए काफी मात्रा में अभी भी मौजूद है, क्योंकि उन्हें ये ऑल इंडिया लेवल का cricket देखने का मौका मिला है। पिछले साल ही मौका मिला था, इस साल भी ये मौका मिला है। और साल में एक बार ये ऑल इंडिया लेवल का cricket जो अभी tenniscricket बदल चुका है, बड़े पैमाने पर देखा जाता है। बड़े बड़े लोग आज tenniscricket देखना चाहते हैं, खेलना चाहते हैं और बड़े बड़े टूर्नामेंट में अपना टीम होना चाहिए हर किसी को आज tenniscricket में भी लगता है। और ऐसा ये tenniscricket हम सभी का चहीता है, लाडला है। और ये सभी दर्शक इधर है, इनमें से निन्यानवे परसेंट दर्शकों ने tenniscricket एक बार तो खेला ही है, इसी के कारण ये सब यहाँ है। राजू मुखिया भरतराम के लिए पहली गेंद लोअर फुल टॉस, कवर्स की दिशा में ढकेला इस गेंद को, एक रन से स्कोर आगे सैंतीस।
एक सिंगल रन जोड़ा, सिंगल के साथ भरत ने अपना अकाउंट ओपन किया और स्कोर कार्ड के ऊपर सैंतीस रन दो विकेट के नुकसान के बाद चौथा ओवर प्रगति के ऊपर है और राजू मुखिया अपने कोटे का दूसरा, पारी की ओर से चौथा, जेमसन एंड की ओर से गेंदबाजी के ऊपर।
निकेत स्पोर्ट्स सेवेंटी सेवेंटी की तरफ से ये cricket tournament पिछले साल की तरह इस साल भी गुजरात धमाका बिग बैश, और आज तीसरी रात इस टूर्नामेंट की। इस बार काटा गेंद को टपा खाने के बाद बाहर की तरफ मुड़ी ये गेंद, वीरू के लिए गेंद थी। राजू मुखिया कमबैक करने की कोशिश अभी भी जारी है, क्योंकि ये मैच खत्म नहीं हुआ। अभी भी सत्रह रन छह से मैच जीतने के लिए चौदह गेंदे सत्रह रनों की जरूरत। मैच बन सकता है यहां से भी, राजू मुखिया के प्रयास जारी है। ओहो, यहां कुछ अलग करने की ही कोशिश थी मगर कामयाब नहीं रहे और देखना होगा।
एक वहां पे रिस्की रन जरूर लिया गया और शायद पूरा भी किया। दोनों एम्पायरों के बीच में कुछ बातचीत होने जा रही है। वहां पे किस प्रकार से शॉट खेला गया था, गेंद कहां गई थी। अब स्कोर कार्ड के ऊपर फिलहाल तो सैंतीस है, दो विकेट के नुकसान के बाद दोनों अंपायर सर हमारे वहां पे बेहतरीन तरीके से अपने काम को अंजाम देने का प्रयास करते हुए। वैसे मुकाबला यहां से Jai Yadunandan L K star Rajkot versus R A R Ribda के बीच में खेला जा रहा है। टीवी एम्पायर का सहारा लिया है, वहां डी आर एस चेक किया जाएगा।
अभी भी ये मैच बना हुआ है। छोटी सी गलती अपोजिट टीम को मैच में लेके आती है। cricket का खेल है, आपको अलर्ट ही हर समय तक अलर्ट रहना होता है। काफ़ी ज़बरदस्त cricket का आयोजन हम देख रहे हैं और आज सेवेंटी सेवेंटी के ज़रिए आज भी पाँच लाख से ज़्यादा लोगों ने इस मैच को देखा। कॉट बिहाइंड और कॉट बिहाइंड और रनआउट दोनों देखना है।
एक अच्छा टूर्नामेंट का आयोजन हुआ, निकेत सेवेंटी सेवेंटी गुजरात धमाका बिग बैश गुजरात का ये दूसरा सीजन है। बहुत सारे यहाँ पे बड़े बड़े नामांकित खिलाड़ी हमें देखने को मिले, बहुत बड़ी संख्या में जनमेदिनी सपोर्ट किया और एक अच्छा टूर्नामेंट। बहुत ही जल्द सी एस के धमाका का नवसारी में एक और टूर्नामेंट होने वाला है। उसी प्रकार से चिखली नेशनल cricket ग्राउंड के ऊपर सोलह सालों से चलने वाला S U Patel sir Soldara unity group के जरिए पहली और दूसरी तारीख को एक बहुत बेहतरीन टूर्नामेंट का आयोजन किया जा रहा है। उस प्रकार से हमारे दर्शक के लिए बड़े बड़े टूर्नामेंट, ये सभी टूर्नामेंट सेवेंटी सेवेंटी के ऊपर लाइव किया जा रहा है। यस, वहां पे आउट दिया गया है, कॉट बिहाइंड के रूप में आउट करार दिया गया हमारे टीवी एम्पायर के जरिए। Thank you sir.
Wicket आ चुका है और यहाँ से मैच बन सकता है। वीरूबा थोड़ा सा ज़्यादा सफल हुए थे, वहाँ से फॉलिंग स्वीप करना चाहते थे और बाहर की तरफ जाने वाली ये गेंद और आउट होकर वापस लौटना पड़ा। राजू मुखिया ने यहाँ विकेट लिया है। ये मैच बनता हुआ नजर आ रहा है राज सर, क्योंकि हर एक गेंद के बाद चौदह गेंदें अभी भी शेष है और मैच जीतने के लिए सत्रह रनों की जरूरत है। अभी भी ये मैच बना हुआ है। एक टीम को टारगेट को चेस करना है, एक को रोकना है। एक तरफ आर तेरह गेंदे, तेरह गेंदे अंतिम और मैच जीतने के लिए।
फिर से एक बार यहाँ लंबी मीटिंग चलती हुई, किस प्रकार से कहीं किस जगह के ऊपर गेंदबाजी करनी पड़ेगी और कौन से गेंदबाज को इसके बाद लाना है उसके बारे में बातचीत, अलग अलग ग्रुप मीटिंग हो रही है ग्राउंड के ऊपर, क्योंकि दोनों टीम जीतना चाहती है, क्योंकि यहाँ से जो जीतेगा आगे बढ़ेगा, जो हारेगा उसका सफर रुक जाएगा।
batting के लिए आ चुके हैं बबलू पाटिल। भारतीय tenniscricket में सिक्सर किंग के नाम से भी जाने जाते हैं पुलिसमैन बबलू पाटिल।
कितना भी लंबा सिक्स हो, बड़े बड़े सिक्स लगा लेते हैं। बबलू पाटिल ऑडिटर के रूप में जाने जाते हैं। दूसरी तरफ रणनीतियां शाकिर काकू, जॉन्टी सरकार बना रहे हैं राजू मुखिया के साथ। बबलू के लिए हर एक गेंद काफी महत्वपूर्ण है। यहां से मैच तो बन चुका है, सिर्फ चौवन रनों का पीछा करना था। शुरुआत अच्छी रही थी, छब्बीस पर दो ओवर के बाद छब्बीस रन बने थे, चार ओवर में छब्बीस चाहिए थे, मगर उसके बाद इसके पहला ओवर जो गिरा चार ही रन दिए थे सुरेश नाथ ने। और इस ओवर में भी काफी अच्छी गेंदबाजी, पहले गेंद पर छक्का आने के बाद भी राजू मुखिया ने की और इसी कारण ये मैच अभी भी बना हुआ है। कौन सी टीम होगी जो छठी टीम होगी जो सुपर सिक्स में दाखिल होगी? सैंतीस रन बने हैं। जय यदुनंदन एल के स्टार बनाम R A R foundation Ribda के बीच का एक कड़ा संघर्ष। बबलू पाटिल के सामने राजू मुखिया। ओहो, बबलू के लिए बड़ा हिट करना चाहते थे, हल्का सा काटा इस गेंद को बाहर की तरफ निकाला, लेग कटर काफी बेहतरीन था और देखते देखते ये मैच बन चुका है। दो ओवर अभी भी बाकी है, बारह गेंदे शेष है और मैच जीतने के लिए रनों की आवश्यकता है, सत्रह रनों की आवश्यकता। वाह वाह वाह, मैच बन गया।
बहुत बेहतरीन गेंदबाजी राजू की देख लो। एक सिक्सर के बाद सर एक और सिंगल और दो विकेट और दो डॉट गेंद, यानी कि वापसी करवाई है यहां से बेहतरीन तरीके से। चार ओवर की समाप्ति, सैंतीस रन। अब बारह गेंदों में सत्रह चाहिए। अब कौन जीतेगा कौन हारेगा उसके लिए इंतजार करना पड़ेगा बारह गेंद का। लेकिन ये सेवेंटी सेवेंटी की गेंद इस्तेमाल की जा रही है, उसका स्लोगन है लगा तो सिक्सर, लेकिन लगाना पड़ेगा और लगाने देंगे क्या गेंदबाज, उसका इंतजार रहेगा।
सैंतीस रन बने हैं, अभी भी सत्रह रनों की आवश्यकता है, जरूरत है इस मैच को जीतने के लिए। R A R foundation Ribda team को बबलू पाटिल है और बबलू पाटिल का साथ देने के लिए मैदान के अंदर भरत राम भी है, मगर रोकने के लिए उन्हें आ चुके हैं सुरेश नाथ। पिछले ओवर में सिर्फ चार रन खर्च किए थे और पांच गेंदे डॉट की थे इसी गेंदबाज ने। दोनों टीमें यहां से मैच जीत सकती है, दोनों टीमों के पास वो आ, ताकत है क्योंकि अच्छी गेंदबाजी है एक तरफ और दूसरी तरफ अच्छे बैटर्स भी है, मगर अभी भी बारह गेंदे शेष और मैच जीतने के लिए सत्रह रनों की जरूरत। जैमसन cricket ग्राउंड पर अभी भी काफी मात्रा में दर्शक इस मैच का आनंद ले रहे हैं क्योंकि ये बिग बैश है, बड़ा मुकाबला है, बिग बैश धमाका है। सेवेंटी सेवेंटी निके स्पोर्ट प्रेजेंट एक बड़ी टूर्नामेंट, तीसरे रात का आखिरी मुकाबला और आखिरी कुछ क्षण बाकी है अभी भी, जबकि सुरेश नाथ के हाथ में थमा दी है गेंद। बारह सत्रह, पहली गेंद, पहली गेंद पर बड़ा सा बड़ा हिट, बड़ा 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 बहुत बड़ा छह रन।
भरत का बहुत बेहतरीन इस बीच शॉट देखने को मिला। देखिए आगे आए थे इस बीच स्ट्रोक को सीधे बल्ले से सीधा बाउंड लाइन के बाहर। देखिए मैच का रिजल्ट जो भी आए, लेकिन इस मैच में मजा आएगा। और जो हमारे दर्शक है सर, एक तरफ है साकिर काकू, एक तरफ है कृष्णा सतपुते। अब दोनों के चाहने वालों की कमी नहीं है, इसीलिए अभी भी रुके हुए हैं।
दोनों के काफी चहेते काफी मात्रा में यहां आ चुके हैं। फिर एक बार ओहो, इस बार गेंद हवा में और सुरेश कैच नहीं हो सका। एक मौका था, यहाँ विकेट भी आ सकता था, एक डॉट बॉल भी आ सकती थी, मगर ये कैच नहीं हुआ। अभी भी मैच बना हुआ है, मगर थोड़ा सा जो दबाव बनाया था गेंदबाजों ने, वो पहली गेंद पर छक्का जड़ा था, उस पर थोड़ा सा दूर किया है और एक कैच पकड़ने का मौका तो यहाँ नहीं कैच पकड़ सके। अभी भी दस गेंदे दस रनों की जरूरत। इस इसी तरह के मैचेस भी अच्छे होते हुए हमने देखे हैं। राज सर,
बहुत बेहतरीन, तेरह गेंदों में सत्रह चाहिए था, उसके बाद अब बारह में सत्रह चाहिए था, अब दस में दस चाहिए। कौन जीतेगा कौन हारेगा, मैच बदलेगा, मैच का समीकरण बदलेगा और कौन बदलेगा।
बबलू पाटिल सामने है सुरेश नाथ। दस गेंदे और दस रनों की जरूरत। चढ़ में किया इस गेंद को, परफेक्ट ब्लॉक, परफेक्ट ब्लॉक, कोई मौका नहीं था बबलू पाटिल को इस वक्त। और और एक डॉट बॉल, बिंदी गेंद आई है।
बहुत बेहतरीन गेंद देखने को मिली इस बीच, अपने फॉलो थ्रू में फील्ड किया। मैच कभी भी बदल सकता है। देखिए हाई कॉन्टेस्ट मुकाबला, आज के दिन का आखिरी मुकाबला बेहतरीन तरीके से अंजाम देते हुए सुरेश गेंदबाजी के ऊपर
नौ गेंदे दस रनों की जरूरत अभी भी। और एक आगे गेंद की थी, उसे काफी रफ्तार से स्क्वायर लेग की दिशा में खेला और बबलू पाटिल के बैट से एक बेहतरीन स्ट्रोक, चार रनों के लिए चौका।
बहुत आसानी से खेल दिया इस बीच, थोड़ी सी फुल लेंथ डिलीवरी थी और पैड लाइन के ऊपर गेंदबाजी। देखिए यहां से बेहतरीन तरीके से अच्छा मिड विकेट की समय जमीन के सहारे, जितना खूबसूरत जेमसन cricket ग्राउंड उतना खूबसूरत स्ट्रोक और वहां से गेंद चली गई चकमा देके वन टू का फोर।
चौवन रनों का पीछा करना है अभी भी इस मैच को जीतने के लिए, छह रनों की जरूरत। बबलू पाटिल, ओहो, धीमी गति से इस गेंद को किया और बाहर की तरफ काटा भी, क्या मुड़ी है गेंद। और dot ball, dot ball, dot ball, फिर एक बार टीम को मैच में ला सकती है जय यदुनंदन एलके स्टार। यही चाहेगी कि यहां से डॉट बॉल और विकेट आ जाए। ओ, और एक और एक और एक अच्छी गेंद, वाइड यॉर्कर इस बार प्रस्तुत किया बबलू के खिलाफ और तीसरे अंपायर की तरफ ये वाइड है या नहीं इसके लिए भेज भी दिया है, मगर आखिरी दो गेंदे क्या बेहतरीन की थी सुरेश नाथ, गेंदबाज बेहतरीन, मगर अभी भी ये मैच जैसी पहले गेंद पर छक्का जड़ा था उसके बाद बबलू का एक चौका आया, मगर आखिरी गेंद दो गेंदे आई डॉट और अभी भी ये फिर सही गेंद थी और इसी के कारण छह गेंदे और छह रनों की जरूरत इस मैच को जीतने के लिए। इस तरह के बहुत सारे मैचेस यहाँ बहुत दर्शकों ने देखे हैं, हमने भी देखे हैं कि अच्छे हुए आखिरी क्षणों तक, मगर देखना होगा ये मुकाबला कौन जीतेगा, आखिरी टीम कौन सी होगी सुपर सिक्स में दाखिल होगी।
बहुत हाई कॉन्टेस्ट मुकाबला जेमसन cricket ग्राउंड के ऊपर गुजरात धमाका बिग बैश, छह गेंदों में छह रन चाहिए। बेहतरीन तरीके से देखिए वहां पे मीटिंग कॉल की गई ग्राउंड के ऊपर, फील्डिंग टीम अब सोचा जा रहा है, काफी सारे सवाल जवाब वहां पे, कौन से गेंदबाज को गेंदबाजी थमाई जाएगी, फील्डिंग किस प्रकार से सजाई जाएगी। ये मुकाबला Jai Yadunandan L K star Rajkot versus R A R Ribda eleven के बीच में कौन जीतेगा कौन हारेगा उसका इंतजार रहेगा। बेहतरीन तरीके से अब फैसला किया जाएगा कौन से गेंदबाज को लाया जाएगा और कौन से खिलाड़ी को कहां पे तैनात किया जाएगा। वैसे बेहतरीन तरीके से मुकाबले को अंजाम कौन दे पाएगा उसका इंतजार रहेगा। छह गेंद छह रन
शौर्य सानंद राजकोट के और एक बड़े खिलाड़ी है, गेंदबाजी के लिए आ चुके हैं। एक तरफ भरत राम है, एक तरफ बबलू पाटिल है। छह गेंदे हैं और छह रनों की जरूरत है। अभी भी ये मैच बना हुआ है, क्या होगा आखिरी क्षणों तक? cricket के खेल में राज सर कुछ नहीं कह सकते, इस खेल में वक्त बदलने में वक्त नहीं लगता, आखिरी क्षणों तक आपको संघर्ष करना ही होता है, आखिरी गेंद तक, आखिरी रन तक। छह गेंदे छह रनों की जरूरत। शौर्य सानंद के हाथ में गेंद थमा दी है, गेंद नहीं ये अपना मैच है और इसे शाकिर काकू यही कहते हो उनसे।
की कुछ बातचीत जरूर हुई वहां पे, साकिर काकू खुद आए थे और गेंदबाज काफी खुश थे। अब कौन सी टीम दी होगी वो तो आने वाली गेंद के ऊपर पता चलेगा। फिलहाल गेंदबाजी के ऊपर, सॉरी अपने बॉलिंग मार्क के ऊपर जेमसन एंड की ओर से स्ट्राइक के ऊपर बाएं हाथ के खिलाड़ी भरत।
भरत के लिए शौर्य, पहली गेंद टपा खाने के बाद बाहर की तरफ काटा इस गेंद को और शुरुआत तो अच्छी शौर्य सानंद की रही है। पहली गेंद यहां बिंदी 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 आई है। पांच गेंदे छह रनों की जरूरत।
तो उस प्रकार से वहां पे दोनों बल्लेबाज देखिए साथ में खड़े हैं, कुछ गहरी सोच बनाई जा रही है, फील्डिंग टीम भी वहां पे पहुंचती हुई। उस प्रकार से वैसे देखा जाए तो स्कोर कार्ड के ऊपर अड़तालीस रन है तीन विकेट के नुकसान के बाद। शौर्य गेंदबाजी के ऊपर थे और वैसे विकेट कीपर के पास गेंद चली गई थी, डॉट गेंद, बहुत कसी हुई गेंदबाजी की शुरुआत हुई है। वैसे साकिर का को बार बार वहां पे गेंदबाज के पास पहुंचते हुए
सफल हुए थे, ज्यादा बाहर आकर खेले थे और इसी के कारण ये डॉट बॉल। अभी भी पांच गेंदे और छह रनों की जरूरत है इस मैच को जीतने के लिए। मैच खत्म नहीं हुआ, मैच खत्म नहीं हुआ। भरत राम एक तरफ, शौर्य एक तरफ। सेवेंटी सेवेंटी गुजरात धमाका बिग बैश।
इस बार काफी बढ़िया स्ट्रोक यहां देखने मिला और ये जो उल्टा पुल्टा स्ट्रोक खेला भरत राम ने और इस गेंद को भेज दिया सीमा रेखा के बाहर चार रनों के लिए। मैच खुला किया।
बहुत बेहतरीन स्ट्रोक देखने को मिला इस बीच। राइट आर्म राउंड ओवर लेके आए थे और रिवर्स स्वीप में खेला, इसीलिए कहा जाता है उम्र थका नहीं सकती, ठोकरे जीता नहीं सकती, जीत हो जीतने की तो हार भी हरा नहीं सकती। उस प्रकार से अच्छा चौका देखने को मिला। अब यहां से दो गेंदों में दो रन,
चार गेंदे अभी भी शेष है, मैच जीतने के लिए दो रनों की जरूरत है। देखना होगा भरत राम, मैच अभी भी खत्म नहीं होगा, मैच नहीं छोड़ेंगे या शाकिर काकू। चार गेंदे शेष है और दो दो रनों की जरूरत है इस मैच को जीतने के लिए। भरत राम, ओहो यहां जड़ में करना चाहते थे मगर एक रन तो पूरा किया और अंपायर लेग बाइस के जरिए एक रन हमें बता रहे हैं और अभी भी एक रनों की जरूरत है इस मैच को जीतने के लिए। खत्म नहीं हुआ, तीन गेंदे एक रनों की जरूरत। राज सर,
अभी भी मौका है। देखिए कभी भी मैच आखिरी गेंद तक पता नहीं चलता कौन जीतेगा कौन हारेगा। अभी भी तीन गेंद है, उस प्रकार से फिर से गेंदबाज अपने bowling मार्क के ऊपर। देखिए अभी भी आशा और उम्मीद जिंदा है वहां। शाकिर का को फिर से एक बार गेंदबाज के साथ वार्तालाप करते हुए कुछ वहां पे हिदायत देते हुए कि कहां गेंदबाजी करनी है, किस प्रकार से गेंदबाजी करनी है। अब बेहतरीन तरीके से इस बीच पहली गेंद डॉट रही थी, उसके बाद चौका आया था, उसके बाद leg bye.
R A R foundation Ribda जीत के दहलीज पर आ चुके हैं। तीन गेंदे अभी भी शेष है और एक रन बनाना है सुपर सिक्स में जाने के लिए गुजरात धमाका बिग बैश में। और यहां आसानी से इस गेंद को सीमा रेखा की तरफ भेज दिया चार रनों के लिए बबलू पाटिल ने। और इस मैच को जीतकर पहले मैच में हारने के बाद भी R A R foundation Ribda team दाखिल हो चुकी है सुपर सिक्स में। कप्तान कृष्णा सातपुते इनके अगुवाई में ये टीम सुपर सिक्स में दाखिल हो चुकी है। बहुत बहुत बधाई और अच्छा cricket देखने मिला, अच्छा संघर्ष यहाँ देखने मिला। अभी पिक्चर क्लियर है और ये छह कप्तान है बंटी पटेल, योगेश पेनकर, अविनाश राणा, आकाश चिंदारिया, सुमित ढेकड़े, कृष्णा सातपुते। आर ए आर इस मैच की समरी, सागर अली अच्छी batting रही थी मगर गेंदबाजों ने काफी अच्छा किया। वीरू, खास करके वीरू ने जो बेहतरीन यहाँ गेंदबाजी रही है और उसी के कारण आज ये टीम जीत चुकी है। कृष्णा सातपुते इनके उन्नीस रन इस मैच में जरूर रहे थे। सिकंदर भट्टी तेरह, भरत राम, बबलू पाटिल आठ। मगर इस मैच के मैन ऑफ the match के खिताब से नवाजे जाएंगे जिन्होंने दो ओवर किए, सिर्फ आठ रन खर्च किए, तीन विकेट लिए, वीरू बाबा वाघेला, जिन्होंने काफी अच्छी फील्डिंग भी की है। वीरू आइए मैन ऑफ the match के लिए और वहां है voice of India Harish Pandya sir.